नमस्कार मैंनेशी शर्मा स्वागत है आपका जन प्रवाद में अपने फैसलों को निडर तरीके से लेने वाली वे डट कर हर परिशानी का स्थामना करने वाली कंगना रनाओद ने अपनी अलग पहचान बनाई है साथ ही महिला केंदरत फिल्मों को एक नई दिशा परदान की है अब कंगना रनाओद ने बॉलिवुड के फेमस खांज और कुमार के साथ फिल्म ना करने वाली बातों का खुलासा किया है उन्होंने बताया आखिर क्यों वो खांज और कुमार के साथ फिल्म नहीं करती थी अगर अभीनेत्री के सफर की बात करें तो कंगना ने अपने करियर के शुरुआती दिनों में ही एलिस्टेट फिल्मों को ठुकराने और अवर्ड फंक्शन में दूरी बनाई रखने जैसे कुछ बड़े फैसले लेकर यह मुकाम हासिल किया है हाल ही में अभीनेत्री की अपकमिंग एक्शल फिल्म धाकर के ट्रेलर के रिलीस के दोरान जब कंगना से उनके स्पेसले के बारे में पूछा गया कि क्यों वो खुद को अवर्ड फंक्शन से दूर रखती थी तब अभीनेत्री ने एक बार फिर बॉलिवुड के तीनों खांज शारुक, सल्मान, आमिर और अक्शे कुमार पर निशाना साथते हुए अपना पक्षखा कंगना बोली, जब वो खांज और कुमार के साथ फिल्म बनाने से मना करती थी, तो लोग उन्हें ताना देते थे, कि वो अपने करियर खराब कर रही है इसके बाद कंगना बोली, जब आपके पास अपने भविश्य के लिए ऐसा प्लान होता है, जैसा किसी और के पास ना हो, तब लोगों को लगता है कि इस लड़की के साथ कुछ गड़बड है कंगना ने जोर देते हुए कहा, मुझे लोगों कोई फोन आते थे, वो मुझसे बड़ी फिल्मों और पुरिसकार समहारों को भरिशकारिट करने के पीछे का कारण पूछते थे मुझे ये जानकर हैरानी होती थी, कि वो ऐसा सोचते हैं कि मैं अपना जीवन बरवात कर रही हूँ मैं अभी जिस मुकाम पर खड़ी हूँ, वो कोई एकसिडेन नहीं है मैं हमेशा सोचती थी, कि मेरा भी इन चीजों पर उतना ही हग हो, जितना बाकी लोगों का है मैं अपने आपको किसी से भी कमतर क्यों समझो कंगना आगे कहती हैं, मैं हमेशा यही सोचती थी, कि एक दिन मेरा ये सपना जरूर पूरा होगा मैंने इसकी योजना नहीं बनाई थी लेकिन मेरे पास विजन था मैं इसे अकेली पूरा नहीं कर सकती थी इसके लिए आपको टीम की जरूरत पढ़ती है यह एक टीम वर्क होता है जिसके लिए आपको मुकल जैसे निर्मारता और राजजाई जैसे निर्देशक की अवशकता होती है एक बार फिन कंगना ने ऐसा बयान देकर खुद को सबसे अलग साबित कर दिया है खबरों का सिलसला जारी रहेगा देखते रहेए जनप्रवाद नमस्कार